अस्सलाम वालेकुम। Sethi Say Sawal के साथ मैं हूँ सैयद आयशा नाज़। मेरे साथ मौजूद हैं najam sethi साहब।
अस्सलाम वालेकुम।
सेठी साहब, early election announce हो अनाउंस हो गए हैं।
early election election अनाउंस हो गए हैं।
जी जी, कबल अज़ वक्त इंतखाबात होने जा रहे हैं और ये बहुत बड़ी खबर है।
अच्छा, ये ब्रेकिंग न्यूज़ दे रही हो तुम?
आपको इसका जी, मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दे रही हूँ।
ये भी दिन आना था कि तुम मुझे ब्रेकिंग न्यूज़ दोगी।
जी बिल्कुल, ये दिन इसलिए आना था कि आपने वैसे थोड़े अरसे से प्रिडिक्ट भी किया था कि माहौल इस तरह का बन सकता है, लेकिन दो साल की गारंटीज़ आपने दी थी कि इतना अरसा तो काम चलेगा।
चलेगा
आपने पाकिस्तान के निज़ाम के हवाले से खबर दी थी।
तो
मैं अर्ली इलेक्शन की बात कर रही हूँ, बरतानिया में कॉल हो गए हैं जो, हाँ, imran khan साहब की साबिका ससुराल का ताल्लुक है, मदर डेमोक्रेसी।
अच्छा, खान साहब का ताल्लुक है उसके साथ भी। अच्छा
बरतानिया में इलेक्शंस अनाउंस हुए हैं और ज़रा खिलाफ मामूली थे, एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था कि इतनी जल्दी ये हो जाएगा। फैसला लास्ट मोमेंट पे लिया गया। उनकी ऋषि सुनक साहब की कैबिनेट में कोई उन्हें मशवरा देने वाले लोग थे जो कह रहे थे अर्ली इलेक्शंस कॉल करने चाहिए, लेकिन हैं यूएस के इंडिपेंडेंस डे पे बरतानिया में इलेक्शंस होने जा रहे हैं।
कि देखिए, अभी तो हाल ही में लेबर ने लोकल इलेक्शंस के अंदर काफ़ी अच्छी कारकर्दगी का इजहार किया है और ये जो अर्ली उन्होंने जो इलेक्शन कॉल की है कंजर्वेटिव पार्टी ने, इसका ये मतलब है कि कोई इसके लिए इसके पीछे कोई बड़ी कोई वज़नी चीज़ होगी, गेम गेम है या ये उनका ख्याल है कि ये बेहतर टाइम है।
हाँ जी, कोई गेम है।
अब वो क्यों बेहतर टाइम है? एक तो ये कि कुछ लोगों का कहना है कि इन्फ्लेशन, महंगाई जो है उसका रेट गिर गया वहाँ, वो ये समझते हैं कि शायद इसका भी असर पड़े बाद में, शायद और कोई मसले ना बन जाएँ।
हम्म हम्म अच्छा,
दूसरी चीज़ जो मैं समझता हूँ बड़ी अहम है वो ये है कि आगे बहुत अहम फ़ैसले आ रहे हैं यूक्रेन के बारे में, चाइना के बारे में, रशिया के बारे में, और स्पेशली यूरोपियंस, इन्होंने पैलेस्टाइन को स्टेट को एक्सेप्ट कर लिया है और बहुत बड़े बड़े डेमोन्स्ट्रेशंस हो रहे हैं यूके में, स्टूडेंट प्रोटेस्ट्स, तो काफ़ी इंस्टेबिलिटी वहाँ हो गई है और कंजर्वेटिव पार्टी जो है वो इस वक्त बड़ी अनपॉपुलर होती जा रही थी।
हम्म हम्म जी हम्म हम्म
तो उनका ये ख्याल है, मेरा ख्याल है कि ये बेहतर टाइम है कि ये ना हो कि और इससे ज़्यादा हाथ से बात गेम निकल जाए, अभी शायद कोई बचाव हो जाए।
अच्छा। हम्म
तो मेरा ये ख्याल है कि इसलिए they think this is a good time to go for for the election. उन्हें इस बात का एहसास है कि हारेंगे वो, ये वो जीत नहीं सकते election, it will be a miracle if they win this election.
अच्छा हम्म Hmm
But ये भी हो सकता है कि उनके ऊपर कोई प्रेशर आया हो, not necessarily from these factors, but ये देखिए वहाँ जो मोनार्क है ना, किंग किंग ऑफ इंग्लैंड, हाँ बादशाह, उनका भी कोई ना कोई इसमें एडवाइस होती है।
बादशाहत, अच्छा,
तो अब मुझे नहीं पता कि किंग चार्ल्स ने उनको ये एडवाइस दी है कि you should go for an election और not.
हम्म Meeting उन करके फिर उन्होंने ऐलान किया।
ज़ाहिर है वो जो मीटिंग होती है ना, वो तो खैर जाते हैं बताने के लिए, पर कभी कभी वो डिस्कशन के लिए भी जाते हैं।
जी अच्छा,
कभी कभी अगर कोई किंग एग्रेसिव हो या आ, बहुत इंटरवेंशनिस्ट हो तो वो एडवाइस भी थोड़ी सी देते हैं, ऐसे एलिज़ाबेथ देती होती थी कभी कभी। बहरहाल मेरा ख्याल है कि the Conservatives will lose and The Goldsmiths जो कि खान साहब के एक्स रिश्तेदार हैं, they will not fare well.
hmm ओ हम्म Okay, कोई अपसेट भी हो सकता है सर्वेस के अगेंस्ट।
नहीं, I doubt it, but हो गया तो ठीक है फिर। I mean मेरी पेशनगोई वहाँ तक तो, चिड़िया वहाँ तक तो नहीं जाती, मगर कोशिश की है मैंने।
<laughs> चले टिकट लेनी पड़ेगी चिड़िया को जाने के लिए।
हाँ, टिकट।
अच्छा, तो यहाँ पर जो टिकट कट रहे हैं वो ये कि मौलाना और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चश्मे, वो क्या फलक ने ये तमाशा भी देखना था कि मौलाना साहब जो कि बहुत बड़े हरीफ गंडापुर साहब के समझे जाते हैं, अब वो मौलाना साहब मिल रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ और तैयारी हो रही है एक हुकूमत मुखालिफ तहरीक की, या कह सकते हैं री इलेक्शंस के लिए कि इंतखाबात हों और मुनसिफाना हों। उसमें गारंटीज़ मौलाना कुछ मांग रहे हैं, वो तो मैं आपसे जानूंगी, लेकिन ऐसे लग रहा है कि सिचुएशन खान साहब के हक में जा रही है। imran khan साहब के लिए हवाएं चलना शुरू हो गई हैं, स्पेशली ये जो लास्ट वीक गुजरा इसमें इसमें हम देख रहे हैं कि टेरियन वाइट केस, मुबैना बेटी का मामला, उसको नाकाबिल समाअत करार दे दिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, आपने उसके ऊपर कमेंट भी किया था। इसके अलावा pervez elahi साहब जब निकलते थे ज़मानत पे पकड़े जाते थे, जब निकलते, अब की बार निकले आप पकड़े नहीं गए, जो कि गैर मामूली खबर है। हमाद अज़हर साहब सामने आ जाते हैं अपनी रूपोशी ख़त्म करके, उनकी रूनुमाई हो जाती है। मुझे आपसे ये जानना है कि ये pervez elahi साहब रिहा कैसे हो गए, हमाद अज़हर साहब सामने कैसे आ गए?
और मौलाना जो हैं वो क्या करेंगे?
हाँ, मौलाना क्या करेंगे?
तो तीनों सवाल लिंक्ड हैं।
हाँ
खान साहब ने मैंने सुना है कि कुछ इस किस्म के पैगाम भेजे हैं अपनी सियासी जमात को कि बाहर निकलें, तैयारी करें, Enough is enough, निकलें बाहर, तैयारी करें स्ट्रीट प्रोटेस्ट्स की।
जी, he said enough is enough.
और फिर ये भी कहा है कि तीस तारीख को जब वो केस लग रहा है,
जी जी, अमेंडमेंट, नैब अमेंडमेंट केस है, उसमें उनका मैच है।
नैब अमेंडमेंट केस, उन्होंने कहा मेरा मैच है, और ये भी कहा कि मुझे इजाज़त मिले कि वीडियो के ऊपर मैं एड्रेस भी करूँ कोर्ट को।
जी जी जी।
तो ये सारी चीज़ें जो हैं लोग जो हैं तबसरे करने शुरू कर दिए हैं कि शायद खान साहब को कोई इशारा मिला है या उनका ख्याल है कि ये अच्छा वक्त है टू स्ट्राइक, कोई अग्रेसिव किस्म का पोस्चर लेने की का वक्त आ गया है।
हाँ हाँ हम्म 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 हम्म
तो मेरा ख्याल है मैं एक एक करके बातें जो है ना निपटाता हूँ।
हम्म
देखिए, पहली बात तो आपने कहा चौधरी pervez elahi.
जी।
अच्छा, आपको मैं ये बात बता दूँ कि चौधरी pervez elahi साहब कुछ अरसे से चौधरी शुजात के ज़रिए कुछ मुज़ाकरात में इन्वॉल्व थे। मैं आज आपको ये बता रहा हूँ जेल से, और उसकी वजह से उन्होंने फिर मूनिस इलाही से भी राब्ता किया, क्योंकि सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स तो मूनिस इलाही क्रिएट कर रहा है ना बाहर बैठ के कि मैं इमरान के साथ हूँ, ये है वो है, और वालिद को भी उसने तकड़ा किया हुआ था।
अच्छा, जेल से। हम्म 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 हम्म
आ, मगर फैमिली टूट गई है, ठीक है ना, फैमिली जो है वो बिखर गई है, बड़ी एक क्लोज फैमिली थी।
हम्म हम्म
आ, मगर मैं ये समझता हूँ कि जो मेरी इतला है ये कि कुछ अरसे से pervez elahi साहब को की तरफ नरम रवैया, एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से रवैया नरम हो चुका था।
अच्छा।
आ, शायद ये गलत नहीं होगा कि जब ये लाहौर में जेल में थे तो कभी कभी ये सुपरिंटेंडेंट के घर में भी पाए जाते थे।
हम्म कोट लखपत जेल से सुपरिटेंडेंट के घर में।
हाँ, शायद रिहाइश वहाँ कुछ अरसे के लिए भी।
अच्छा, मोहसिन नकवी साहब के होते हुए ऐसा हो जाता था?
हाँ, वो आ, नहीं, मोहसिन नकवी साहब तो अब इधर नहीं है ना।
हाँ नहीं, जब वो अरेस्ट वो हाँ हाँ हाँ
हाँ, वो पंजाब गवर्नमेंट के अंडर आता है ना अडियाला। हाँ, अडियाला नहीं, यहाँ जो है इधर ही थे ना कोट लखपत।
कोट लखपत, हाँ हाँ।
तो और जो कुछ यहाँ होना था वो ज़ाहिर है पंजाब गवर्नमेंट को कॉन्फिडेंस के लेके करना था ना। तो अब चौधरी शुजात जो है वो तो इसी पीडीएम की हुकूमत का हिस्सा है ना, उनके जो साहिबजादे भी हैं।
अच्छा। हाँ, सालिक हुसैन साहब, चौधरी सालिक हुसैन।
हाँ, तो इसलिए मेरा ख्याल है चौधरी साहब ने कुछ रोल अदा किया है और pervez elahi साहब ने भी कुछ कमिट, और मेरा ख्याल है जो कमिटमेंट की है वो यही की है कि अगर खान साहब कोई लॉन्ग मार्च या कुछ इस किस्म की स्ट्रीट एजिटेशन की तरफ जाते हैं तो pervez elahi साहब अपने आप को दूर रखेंगे उससे।
हम्म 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 अच्छा।
अब मैं बात बहुत आगे ले जा रहा हूँ। हाँ हाँ हाँ, वो मेरा ख्याल है उस तरीके से हमायत नहीं करेंगे ख़ुद कि वो बाहर आएँ और एग्रेसिवली उसकी सपोर्ट में आए, इसीलिए उनको फिर छोड़ दिया गया कि नहीं, वो तो खैर करनी ही करनी है उन्होंने, वो तो नहीं छोड़ सकते, उस, उनकी जो सेफ्टी है उसी में लाई करती है।
हाँ, अच्छा, दूर रखेंगे। हाँ, अच्छा, एक्टिव पॉलिटिक्स करेंगे।
बट मैं कह रहा हूँ कि शायद आ, खान साहब के जो एजेंडा है शायद उसको फुली ना फॉलो करें।
हाँ,
अच्छा, अब इसमें यही बात छोड़ दें, आगे आइए आप।
अच्छा। <laughs>
खान साहब को भी इस बात का इल्म है कि pervez elahi साहब को ऐवें नहीं छोड़ दिया गया और फिर गिरफ़्तार नहीं किया, कुछ ना कुछ तो हुआ है।
हम्म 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 अच्छा।
खान साहब ये समझते हैं, pervez elahi को pervez elahi को पता है कि खान साहब ये समझते हैं, ही नोज़ ही नोज़, ठीक है।
हम्म हाँ,
सो इस तरीके से गेम आगे चलनी है।
शक है।
खान साहब ये भी समझते हैं कि ये ना हो कि pervez elahi साहब को सपोर्ट किया जाए to take over the party जो बाहर है, ख़ुसूसन पंजाब में।
ओके। हम्म हम्म
तो इसलिए फिर उन्होंने हमाद अज़हर को एक्टिवेट कर दिया है, ठीक।
अच्छा।
इसीलिए इतनी बड़ी रिस्क ली है कि निकलो बाहर अब तुम एंड टेक चार्ज।
हम्म हम्म
तो उन्हें फ़िक्र है कि ये ना हो कि pervez elahi साहब, because he is after all a master politician, ठीक है ना, और उनके बड़े यहाँ से रसूख हैं और अब शायद उनकी जो दूर जो दूर थे एस्टैब्लिशमेंट से वो भी शायद करीब हो गए।
no doubt.
तो मैं समझता हूँ इस किस्म की सूरत हाल यहाँ डेवलप कर रही है।
अच्छा।
आगे आइए आप, Maulana की बात आपने की।
हम्म
Maulana जो है वो भी आपको हमने पहले भी ये तबसरा किया था कि Maulana ने कुछ डिमांड्स हैं वो अभी तक पूरे नहीं हो रहे, जिसका ताल्लुक के पी से के पी के पी के साथ भी है और बलूचिस्तान के साथ भी है और सेंटर के साथ भी है, आ, मगर अभी वो डिमांड्स पूरे नहीं हो रहे।
हम्म हम्म
मगर आ, Maulana कभी भी पीटीआई की जलसे के अंदर शामिल नहीं होंगे और पीटीआई चाहेगा कि वो उनके जलसे में आ जाए अपने झंडे लेके, मगर Maulana कभी भी इसकी इजाज़त नहीं देंगे।
हम्म
अगर वो एहतजाज करेंगे तो अलग करेंगे, वो आप इनके साथ मिल के नहीं करेंगे। हाँ, ये कह सकते हैं कि हम भी करने लगे हैं, वो उधर जलसा कर रहे हैं, ये इधर कर रहे हैं,
हम्म जैसे ताहिरुल कादरी और imran khan साहब ने अलग अलग जलसे किए थे।
अलग अलग किए थे, मगर वो एक एक प्लान के तहत किए थे।
हाँ हाँ, अच्छा अच्छा।
यहाँ वो प्लान नहीं है। पीटीआई का प्लान ये है कि उल्टाया जाए, Maulana का ये प्लान नहीं है कि उल्टाया जाए।
हाँ, ओके।
देखिए, Maulana को इस बात का एहसास है कि अगर अगले इलेक्शन होते हैं तो Maulana को उसमें भी कुछ नहीं मिलेगा, वो तो पीटीआई ले जाएगी ना।
हम्म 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 केपी में तो पहले ही रिजल्ट है।
हाँ, तो इसलिए Maulana ये कहते हैं ना जबकि इलेक्शन कराएं, ये एक एक बार्गेनिंग पॉइंट है, क्योंकि वो अफोर्ड नहीं कर सकते, ना पीटीआई इलेक्शन अफोर्ड कर ना नून लीग इलेक्शन अफोर्ड कर सकती है इस वक्त, ना Maulana कर सकते हैं इस वक्त।
हम्म ओके ओके
सिर्फ पी, पीपल्स पार्टी है जिसे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, जो पहले था उससे बेहतर ही होगा या ख़राब तो होगा नहीं।
ठीक। हाँ। <laughs> अच्छा, क्या गीदड़ सिंगी है।
अब जरदारी साहब प्रेसिडेंसी में बैठे हैं, तो इसलिए आ, ये सिर्फ गेम प्लेइंग होती है, टैक्टिक्स होते हैं अपने डिमांड्स मनवाने के लिए।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
मगर ये ज़रूर है कि मौलाना अब थोड़ा सा हाथ दिखाएंगे अपना, बातें बहुत हो गई, अब थोड़ी बहुत वो हलचल भी करेंगे।
अच्छा अच्छा अच्छा। मैं अच्छा यहाँ पे जब pervez elahi साहब की बात हुई तो जहन में दो सवाल उमड़ते हैं कि pervez elahi साहब के हवाले से ये ख़बर आई कि उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा कि उनकी गिरफ़्तारी में और उनके साथ जो सलूक किया गया, वो बीमार भी बहुत हुए, तबीयत उनकी बहुत नासाज रही, उसमें मोहसिन नकवी साहब का हाथ था। आपने जो एनालिसिस किया, क्या उसका मतलब ये है कि नून लीग ने कोई मैसेज दिया है मोहसिन नकवी साहब को इस रिहाई से?
नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि नून लीग ने कोई ये इस्टेब्लिशमेंट डायरेक्टली इन्वॉल्व होगी इस किस्म की चीज़ में। इसमें पीडीएम गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं है कि चौधरी pervez elahi, imran khan, ये सारी चीज़ें इस्टेब्लिशमेंट खुद हैंडल कर रही है। हाँ,
अच्छा, यानी चौधरी शुजात या चौधरी सालिक हुसैन ने नून लीग के थ्रू कोई रास्ता लेने की कोशिश?
नहीं, नून लीग के ज़रिए नहीं, ये बराह रास्त होता है इसका मतलब।
बराह रास्त होता है। pervez elahi साहब को तो हमें पता है वो हमेशा बराह रास्त खेलते रहे। ये पहली बार था जो थोड़ा रिवायत से हट के चल रहे थे और उसका रिजल्ट भी हमने देख लिया कि उन्होंने लंबी जेल काटी। लेकिन एक और ख़बर जो आपने दी थी कि बुशरा बीबी आ, को रखा गया बनी गाला में अरेस्ट, हाउस अरेस्ट करके, तो बाद में उनकी मुंतकिली हो गई अडयाला जेल में उनकी दरख्वास्त पर, तो वो जो बैकडोर चैनल था वो बंद हो गया क्योंकि उससे पहले राब्ता इस तरह से किया। क्या pervez elahi साहब वो राब्ताकारी के फ़राइज़ भी अंजाम देंगे अब?
नहीं, वो दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं, इसीलिए बाहर आए हैं। उनकी यही कोशिश होगी कि खान साहब की तक के, के को पैगाम दिया जाए या रीच आउट किया जाए कि कि आपके जो टैक्टिक्स हैं इतने अग्रेशन के साथ आप डील कर रहे हैं, ऐसे नहीं करना चाहिए, थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, लचक होनी चाहिए, और आप अगर इजाज़त दें तो मैं बात आगे बढ़ाता हूँ।
हम्म हम्म हम्म
तो इस तरीके के साथ अपना रोल वो बढ़ा सकते हैं।
अच्छा।
मगर मेरा ख्याल है खान साहब नहीं बात मानेंगे। वो ये जो हमाद को बाहर निकाला ना, वो इसीलिए निकाला है कि pervez elahi को स्पेस नहीं मिलनी है।
हम्म हम्म वो वाली स्पेस नहीं देनी, हालांकि वो सदर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, सिंबॉलिक बेशक।
वो तो है, वो तो है अपनी जगह।
तो इन सारी तब्दीलियों का क्या कोई ताल्लुक है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिलीफ मिलने से? क्योंकि सभी सूंघ रहे हैं, सभी समझ रहे हैं कि कोई जोहरी तब्दीली होने जा रही है हवाओं में।
देखिए, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। अगर आपको इस बात का इल्म हो कि इस्टेब्लिशमेंट परेशान है, कि अदालतें जो हैं जिस तरीके से रिलीफ दे रही हैं खान साहब को और पीटीआई को, अगर इस्टेब्लिशमेंट खफा हो या परेशान हो तो इसका ये मतलब है कि जुडिशरी को किसी साजिश के तहत ये पुश नहीं किया जा रहा कि खान के लिए नरमी दिखाएं।
हम्म हम्म हम्म
अगर हमें ये पता हो कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो नाराज़ नहीं है और वो चाहती है कि कोई ओपनिंग क्रिएट की जाए, फिर आप एक साजिश बना सकते हैं कि जजों को भी इशारे हो गए, करो जो मर्ज़ी करना है।
ओके। हम्म
मगर अगर ये पता हो आपको कि जुडी कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो कहती है किसी सूरत में भी हमने imran khan के साथ बात नहीं करनी अभी और उसकी बातें नहीं सुननी हमने, तो फिर ये जो जो कुछ जुडिशरी कर रही है ये खुद कर रही है।
जी हम्म हम्म हम्म
और ये मैंने आपको बहुत अरसा कहा और हर प्रोग्राम में आपको मैं याद दिलाता हूँ कि मुझे दो महीने से मैं ये कह रहा हूँ कि जुडिशरी ये करेगी।
हम्म
और उसकी वजूहात भी मैंने आपको बताई हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से उनको कोई इशारा आया है कि आप खान साहब के साथ हमने बातचीत करनी है तो नरमी का इजहार करें, ऐसी बात नहीं है।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म
ये इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कोई नरमी नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट किसी सूरत में खान साहब को बाहर नहीं आने देगी।
हम्म
इस्टेब्लिशमेंट नहीं तैयार इस वक्त खान साहब से बात करने के लिए।
हम्म
और दिलचस्प बात यह है कि खान साहब भी नहीं तैयार इस्टेब्लिशमेंट से बात करने के लिए।
हम्म
खान साहब अभी समझते हैं कि अभी और प्रेशर डालना, अभी और गड़बड़ करनी है, इस्टेब्लिशमेंट को अंडर प्रेशर लाना है, फिर ये बात करेंगे। अभी बात करने का क्या फ़ायदा? अभी तो इस्टेब्लिशमेंट जैसे कहते हैं ना इन कमांड है, खान साहब तो इन कमांड नहीं है ना।
हम्म हम्म
खान साहब उस वक्त कमांड में होंगे जब बाहर राइटिंग हो रही होगी, जलसे जुलूस हो रहे होंगे, मईशत क्रैश कर रही होगी और पी डी एम के अंदर लड़ाई झगड़े शुरू हो जाएंगे और इंटरनेशनल कम्युनिटी सैंक्शंस लगाने को आ जाएगी।
ओह गॉड फॉरबिड। हम्म हम्म
फिर एक ऐसा माहौल बनेगा जिसमें खान साहब को सपोर्ट मिल सकता है कि जी खान ਨੂੰ ਕੱਢੋ, उन्होंने मसला हल करे, ਅਸੀਂ तो नहीं हैंडल कर सकते।
हम्म हम्म हम्म
मगर अभी तक तो सारा कुछ हैंडल किया हुआ है ना।
हम्म हम्म
अभी खान साहब is not a threat. अभी जो थोड़ी बहुत आ रही है ना वो जुडिशरी से आ रही है और मेरा ख्याल है ये भी, इसको भी मैनेज कर लिया जाएगा।
ओके।
ये भी मैं कह रहा हूँ कि इसको भी मैनेज कर लिया जाएगा।
अच्छा, वो कैसे? ये जो हो रहा है टिल्ट।
हाँ, ये होगा यही कि ये जज जज हजरात एक एक करके खान साहब के केसेस ख़त्म करते जाएंगे।
जी जी हो रहे हैं।
हाँ, मगर वो एस्टैब्लिशमेंट के पास बहुत से और कार्ड्स होते हैं, तो कार्ड शफल।
और कार्ड्स होते हैं। अच्छा, कार्ड शफल तो नहीं हो रहे?
अच्छा, अब आपने शरारत करने की कोशिश की है,
<laughs> जब कार्ड्स होंगे तो शफल तो होगा।
कार्ड्स होंगे तो शफल तो होगा।
हाँ,
अब अब आपने मुझे पुश कर रही हैं आप मुझे,
एक्चुअली सभी पुश हो गए थे जब वो बारह सिंगे और लोमड़ की लड़ाई के हवाले से एक कॉलम कहीं छपा और उसके बाद वो हटा दिया गया, तो उसके बाद से सभी तशवीश में।
तो फिर फिर मैं मुख्तसर बात करूंगा, नहीं तो प्रोग्राम ना बंद हो जाए। देखो ना, हमने बंद नहीं कराना प्रोग्राम, हमने कोई ऐसी बात नहीं करनी जिसके साथ डेफमेशन, टेररिज्म, साइबर क्राइम, कोई इस किस्म के इल्ज़ाम लग जाए।
आ, बिल्कुल नहीं, ठीक है, नहीं है।
तो क्या होगा?
<laughs> चप खा के
हाँ नहीं, मतलब है कि ज़रा गुगलियाँ शुगलियाँ।
गुगली। ओके ओके, आप ओके, आप पतंगबाजी की तरफ नहीं आए, आप क्रिकेट की तरफ गए।
तो एक तो एक तो एक ए, एक तो ये कि आप लुकआउट करें कि कोई इधर उधर के कोर कमांडर जो है वो इधर उधर ना हो जाए।
हाँ ओके, हाँ, coming soon.
Coming soon, soon से मुराद आपको पता ही है।
Okay, one month.
अरे यार देखो ना, this is not fair.
अच्छा, Actually उस कॉलम में लिखा गया था कि एक दो माह में चेंज आ जाना है।
हाँ तो बस फिर ठीक है ना, मैं कंफर्म कर रहा हूँ कि कुछ ना कुछ तब्दीली आएगी उधर।
हाँ, अच्छा अच्छा, दोनों में या एक में?
नहीं देखिए ना, अभी तो कोर कमांडर की बात हुई है, तो अगर कोर कमांडर की बात हुई है तो वो उठ के कहीं जाएंगे ना, जाएंगे ना, और वो बड़े करीबी से एक और करीबी जगह पे चले जाएंगे, एक एक करीबी जगह से किसी और करीबी जगह पे चले जाएंगे।
जी जी, एक की बात हुई। जी जी, ठीक है, बिल्कुल जाएंगे। हाँ, जैसे फैज़ हमीद साहब गए थे ना,
जैसे फैज़ हमीद साहब गए थे, आए थे, वो आए थे, इधर से कोई जाने की बात हो जाएगी।
आए थे। जाने की बात हो,
बड़ी शरारत कर रही हो तुम, इस इससे ज़्यादा हिंट्स नहीं देनी।
मैं रिलेट कर रही हूँ। अच्छा, लेकिन तब भी चेंज आया था, अब भी चेंज आएगा?
हाँ तो फिर जब चेंज आएगा तो फिर जहाँ जाएंगे वहाँ भी तब्दीली हो जाएगी, वो फिर उठ के कहीं और चले जाएंगे, शायद ज़्यादा दूर चले जाए।
ज़्यादा दूर तो नहीं जाएंगे?
हाँ अच्छा, बस बस तो फिर ये रह जाएगा कि वो आपने तो कहा था ना, वो क्या दो लोगों की बात थी ना।
हम्म। बारहसिंगा और लूमड़।
हाँ तो बारह सिंगा और हाँ, तो अब अगर बारह सिंगा और लूमड़ में से एक इधर उधर हो जाएगा तो ये ऐन मुमकिन है दूसरा भी इधर उधर हो जाए, because after all balance रखना है ना, क्योंकि जो नया नए साहब जो आएंगे वो फिर अपनी टीम लाएंगे ना, ठीक है ना।
जी, लूमड़ फॉक्स। हाँ। हम्म। अच्छा।
तो ये ऐन मुमकिन है कि वहाँ भी कुछ तब्दीली हो जाए। तो मतलब है कि आप समझें कि तीन टॉप पोस्ट इधर उधर होने की तैयारियां शायद हो रही हैं या हो जाएंगी या बस।
हम्म। हम्म। तो फिर सियासी मंजरनामा भी आप उसके बाद।
तो उसके बाद फिर सियासी मंजरनामा नया नया प्लान डेवलप होगा ना, क्योंकि ये प्लान जब नए बनते हैं तो फिर नए लोग बनाते हैं।
हम्म।
पुराने लोग तो बनाए हुए होते हैं प्लान्स, वो या फेल हो गए होते हैं या कामयाब रहते हैं। अगर कामयाब है तो उनको रखा जाता है, अगर वो फेल हो जाते हैं तो फिर उनको इधर उधर कर दिया जाता है।
हम्म।
तो ये जो इलेक्शन हुई है ये कोई ख़ास कामयाब इलेक्शन तो नहीं थी ना, तो मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा टाइम देना था, अब वो टाइम शाइम हो गया है, अब कुछ लोगों को इधर उधर करना है, ठीक, बस लीव it there.
हम्म। हम्म। हाँ, कॉलम में जिक्र था। ओके। हम्म। चलें, इंतज़ार नहीं।
जब वो हो जाएगा तो फिर हम डिस्कस करेंगे कि इसका क्या मतलब है, ये सख्ती होने जा रही है और या कोई नया प्लान बन रहा है जो कि तब्दीली और किस्म की होने जा रही है।
हाँ।
अभी मैं इसके ऊपर नहीं तबसरा करूँगा।
हम्म, द केमिकल चेंजेस जिनको आपने इंडिकेट किया, ये सियासी मंजरनामे पर कितनी हल कर सकते हैं, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। लेकिन सेठी साहब ने एक और हिंट दिया जो पॉलिटिकल सिनेरियो से मुतालिक है और कहा कि जरदारी साहब प्रेसिडेंसी में बैठे हैं, लेकिन जरदारी साहब इन दिनों कहीं और बैठे हैं और क्यों बैठे हैं इसकी खबर देंगे सेठी साहब एक ब्रेक के बाद। Welcome back to the show. Sethi साहब, ठीक है, विजिट्स चलते रहते हैं। शहबाज शरीफ साहब भी यूएई के विज़िट पे के विज़िट पे हैं, उसके बाद उन्होंने चाइना भी जाना है, इसहाक डार साहब भी विज़िट करके आ रहे हैं और कहीं जा रहे हैं।
बेशक गए हुए थे
जी जी, तो जरदारी साहब दुबई गए हुए हैं, खैर से खैर?
दुबई, दुबई जरदारी साहब जाते रहते हैं। आ, एक तो उनका वहाँ डॉक्टर्स हैं जिनकी वो मेडिकल चेकअप के लिए जाते हैं जेन्युइनली, ये एवं ड्रामा नहीं है, होता है ये।
अच्छा अच्छा, दिल का इशू है क्या है?
उनके दो तीन इश्यूज़ हैं, तो वो जाते हैं वहाँ, और ये आज से नहीं, ये काफ़ी साल से चल जा रहे हैं वहाँ।
अच्छा। हम्म। हम्म।
फिर ये आपको पता है उनकी वहाँ प्रॉपर्टीज़ भी हैं, घर भी है, और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा बहुत अरसा एग्जाइल में भी दुबई में रही।
और दुबई लीक्स में तो बहुत कुछ आया। हम्म, दुबई में रही थी शीरीन शहीद।
और मैं आपको ये भी बता दूँ कि जब मोहतरमा वापस आ रही थी 2007 में, ऐसी है ना, तो उस वक्त ये फ़ैसला हुआ था कि बच्चे और ज़रदारी साहब नहीं वापस आएंगे, वो दुबई में रहेंगे।
हम्म। जी, दुबई में रहेंगे। हाँ जी जी बिल्कुल।
तो और बिल्कुल कोई उनका इरादा नहीं था, वो इलेक्शन जीतने जा रही थी और उनका ये फ़ैसला था कि ज़रदारी साहब वहीं रहेंगे, वो नहीं आएंगे इस दफ़ा, और उन्होंने ये शेयर किया था मेरे साथ।
हम्म। जी। हम्म।
तो फिर जब ये हादसा हुआ तो फिर ज़रदारी साहब वापस आए और मेरी मुलाकात भी हुई उनसे, और फिर ज़ाहिर है फिर हालात बदल गए। फिर मोहतरमा की एक विल भी थी जिसमें उन्होंने हैंड ओवर किया था सब जरदारी साहब को। बहरहाल वो फिर अगला कहानी है।
हम्म हम्म
तो जब जनरल पाशा आज डी जी I S I थे, उस वक्त भी जब हुसैन हक्कानी का केस हुआ था मेमो गेट, और लोगों को चाहिए जाके गूगल करके चेक करें, मैं पूरी कहानी क्या बताऊंगा, मगर उस वक्त भी बहुत प्रेशर था जरदारी साहब के ऊपर, और जरदारी साहब उस वक्त भी दुबई चले गए थे पंद्रह दिनों के लिए, और he was president and he left, and बड़ी फिर स्पेकुलेशन बड़ी हो गई कि शायद ये ना आए वापस।
जी। हम्म हम्म अच्छा। hmm hmm जी बिल्कुल, उस अरसे में।
और ये भी था कि हुसैन हक्कानी साहब को इस्टेब्लिशमेंट के एजेंसियों ने रखा हुआ था, और फिर बड़ी मुश्किल से वो भी जान छुड़ा के निकले यहाँ से, एंड सो ऑन।
हम्म हम्म
तो मैं ये समझता हूँ कि जरदारी साहब के बड़े इंटरेस्ट हैं दुबई में, आते जाते रहते हैं, मगर इस दफ़ा एक और भी इंटरेस्ट था जिसकी वजह से थोड़ी सी शरारत की मौका मिल गया मुझे।
अच्छा, आप पहले भी उनके हवाले से खबरें देते हैं ना तो बहुत तनकीद का सिलसिला शुरू हो जाता है। ऐसी खबर तो नहीं है कोई?
नहीं नहीं नहीं, देखिए मेरा ख्याल है कि इस वक्त एक तरफ तो चौधरी pervez elahi की मैंने बात की कि मेरा ख्याल है वो राब्ते में आ गए हैं, अब रडार पे एस्टेब्लिशमेंट के एक्टिविटी में आ गए हैं।
अच्छा। हम्म हम्म रडार पे आ गए, चलें एक्टिव हो गए। हाँ आ गए।
खान साहब को सूंघ लिया उन्होंने कि ये गड़बड़ हुई है या होने जा रही है।
हम्म
मेरा ख्याल है एक और बहुत अहम शख्स है जिसका ताल्लुक़ खान साहब के साथ है, और जो केसेस हो रहे हैं खान साहब के ऊपर उसमें उनकी इन्वॉल्वमेंट भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो है मलिक रियाज साहब।
<laughs>
मलिक रियाज साहब के बारे में मैं सिर्फ ये कहूँगा कि नहायत शरीफ आदमी और गरीबों के लिए बहुत कुछ करते हैं, और बाकी जो सिलसिले हैं वो फिर अदालतों में घूमते हैं।
हम्म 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 हम्म
आजकल ख़ुसूसन काफ़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हो रही हैं, स्पेशली 190 मिलियन वाला जो केस है और यूनिवर्सिटी वाला केस है।
जी बिल्कुल, स्कैंडल। हम्म
तो मेरा ख्याल है मलिक साहब दुबई में हैं।
अच्छा।
मलिक साहब के जो तल्लुकात हैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ कुछ अरसे से ठीक नहीं है, वो इश्यूज़ बनते हैं डी एच ए के साथ, और क्योंकि मलिक साहब भी घर बन, शहर बनाते हैं और वो डी एच ए वाले भी, तो वो जेलसीज चलती रहती हैं, और मलिक साहब को from time to time establishment या डी एच ए वाले प्रेशर में ले आते हैं।
हाँ ओके। सोसाइटी एंड ओके। हम्म
तो अब सूरत हाल ये है कि एक ऐसा केस है जिसमें उनकी भी इन्वॉल्वमेंट है, हालांकि उन, उन, उन कानूनी तौर पे उन्होंने तो कोई गैर कानूनी बात नहीं की, अगर किसी ने की है तो वो तो हुकूमत पाकिस्तान ने की है कि जी ये पैसे एडजस्ट कहाँ होने हैं, <clears throat> उन्होंने तो नहीं, उनका तो कोई यहाँ, हाँ उन्होंने, उनका कोई रोल नहीं है इसके अंदर।
हम्म हम्म कैबिनेट का ही रोल था वो, फिर जो साजबाज हुई वो हाँ।
अच्छा, अब आइए आगे, आगे मेरा ख्याल है कि जरदारी साहब is playing a role कि किसी तरीके के साथ मलिक साहब को ये सारा जो है इससे निकाला जाए।
okay. हम्म
मलिक साहब और जरदारी साहब बड़े करीबी रिश्ते हैं उनके, और ये काफ़ी अरसे से ये करीबी रिश्ते हैं।
हम्म हम्म हाँ बिल्कुल, आपके एक शो में आपने बताया भी था कि imran khan साहब ने मलिक रियाज साहब के थ्रू आसिफ जरदारी साहब को एक पैगाम भिजवाया था वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से पहले।
याद है आपको?
जी जी, thank you.
वेरी गुड, एक्सीलेंट। और मलिक साहब is very close to Zardari साहब, एंड मलिक साहब is also not far from Mian Nawaz Sharif साहब या शहबाज साहब।
अच्छा, सबसे मिलके।
हाँ, अभी अभी आपने वो सुना, एक कहानी चल रही है ना कि जब ये सारा कोई तब्दीली का वक्त आया तो रहील तो उस वक्त के जो डी जी I S I थे उन्होंने मलिक साहब को भेजा, याद है
जी बिल्कुल, वो लंदन प्लान के आसपास।
वो सारा? हाँ, वो लंदन प्लान, तो ये 2014 की बात है। तो उस वक्त मलिक साहब को भेजा था कि जी जाए उनको कहीं छुट्टी कराएं।
हम्म,
तो मलिक साहब गए थे वहाँ रात के बारह बजे और उसके बाद और
फिर उनके बारह बज गए।
हाँ, फिर उनके बारह बजे। तो ये मलिक साहब हैज़ बीन ए प्लेयर।
ओके,
आप पहले एक ज़माने में एस्टैब्लिशमेंट के बड़े करीब थे, फिर बाद में प्रॉब्लम्स हो गए।
हम्म,
आ, वो दुबई में हैं एंड विद हिज फैमिली। और मेरा ख्याल है जरदारी साहब की भी कोशिश है किसी तरीके के साथ मलिक साहब को भी निकाला जाए इसमें से।
तो कैसे वहाँ दुबई में बैठ के कैसे निकालेंगे?
तो यार तुम क्या करती हो तुम, मतलब तुम भाई मलिक साहब वहाँ बैठे हैं
एक्चुअली समझने की कोशिश करिए कि दुबई का उसमें क्या किरदार। तो दोनों वहां बैठे हैं, एक निकालने वाला और एक जो फंसा हुआ है, तो वो कैसे निकलेंगे?
तो वो दुबई में बैठ के तो बात होगी, फिर जरदारी साहब बात को आगे बढ़ाएंगे, जरदारी साहब और मलिक साहब की बात होगी।
किससे होगी बात? किससे होगी बात? आपस में बात होगी, पाकिस्तान में नहीं हो सकती वो।
हाँ बात होगी, फिर मलिक साहब नहीं आ सकते ना यहाँ, तो यार क्या हो गया तुम्हें?
हाँ, मलिक साहब नहीं आ सकते, ठीक है, ओके। मुझे लगा कि शायद निकलवाना जिनसे है उनसे भी बात वहाँ।
नहीं भाई, वो साहब भी मिल रहे हैं जाके, अब क्या तुम मुझसे हर बात निकलवाती हो?
अच्छा, बस मैं ना मुश्किल आसान करना चाहती थी कि
हाँ नहीं, वो कुछ साहब वहाँ से भी चले गए हैं, वो भी मिला है।
अच्छा,
देखिए सिर्फ इसमें इस्टेब्लिशमेंट भी तो इन्वॉल्व है ना, तो इस्टेब्लिशमेंट के भी लोग मिला हैं, जरदारी साहब भी अब मिलने गए हैं, कुछ स्टिचिंग आपको कुछ कोशिश हो रही है, पता नहीं होती है कामयाब के नहीं, और कुछ ना कुछ हो रहा है।
हाँ
अब इधर ही रहने देना।
चलें उसमें,
मलिक साहब ने एक चैनल ख़रीदनी थी।
हाँ
आ, मैंने एक दिन मलिक साहब को फ़ोन किया, मैंने कहा मलिक साहब सुना है तुसी फोर्टी परसेंट स्टेक ले रहे हो उस चैनल में?
हाँ
कहने लगे बिल्कुल गलत खबर, गलत।
हाँ हाँ, हम्म हम्म,
मैंने कहा रियली, अच्छा तुसी नहीं ले रहे? अरे नहीं मैं सौ फीसद ले रहा, <laughs> मैं चालीस फीसद नहीं ले रहा, सौ फीसद ले रहा।
क्यूट। सो वो is going for that.
तो मगर वो अब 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 प्लान ख़त्म हो गया,
अच्छा नहीं, डिजिटल सेटअप तो एक और खबर है, ये तो दो तीन साल पुरानी खबर है।
वो और होगी डिजिटल सारा, वो तो सुनते रहते हैं, हमारे एक एंकर दोस्त भी हैं कि शायद उनको वो ऑफ़र कर रहे हैं कि दुबई में आके बैठो, तो अगर हाँ, तो ये खबरें चलती रहती हैं भाई।
हाँ, ऑफर कर रहे हैं। <laughs> बड़ी खबरें दे रहे हैं आप। चलें, खबरों पे रोक आ गई है, कोई बात नहीं।
हाँ तुम्हारा तो मूड नहीं है जाने का डिजिटल चैनल,
डेफेमेशन, जिंदगी का कोई पता नहीं, कहीं पे भी हवा ले जाए, किस्मत ले जाए, रिस्क ले जाए इंसान को, रिस्क है।
तो तुम भी चौधरियों की तरह हो गई हो हैं?
<laughs> कौन से चौधरी? <laughs> पिंड दे, पिंड दे चौधरी तो नहीं ना।
कौन चौधरी की बात तो नहीं मैं कर रहा। अच्छा
<laughs> सेठ साहब, खबरें जो आती रहती है ना, उनके ऊपर आ गई है अब एक रोक। अब जो पंजाब हत्तक इज़्ज़त एक्ट है वो हो गया मंजूर और हो गया उसका निफाज। इस पर बेशक एहतजाज आ रहा है सामने, लेकिन गवर्नर साहब से रिक्वेस्ट की जा रही है कि भाई इसे आप मंजूर ना करें। क्या आ सकती है कोई रुकावट इसके रास्ते में?
देखिए, पहली बात तो ये है कि ये ये पंजाब गवर्नमेंट नहीं कर रही है, पंजाब गवर्नमेंट कर रही है मगर नहीं कर रही, पंजाब असेंबली कर रही है मगर नहीं कर रही, ठीक है, ये करवा कोई और रहा है, ठीक, क्योंकि आपने देखा ना कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस होल्डर्स ही करवा रहे हैं ना, बिकॉज उनको प्रोटेक्शन मिल रही है इसमें, तो जाहिर है हमें तो नहीं मिल रही ना, हमारे तो खिलाफ जा रहा है मगर उनके हक में जा रहा है, ऐसे ही है ना।
हम्म। अच्छा। अच्छा। हम्म, सारे सारे बड़े नाम। हम्म। सहाफ़ियों के खिलाफ, हाँ, हाँ।
तो फिर इसका ये मतलब है कि इसके पीछे कौन है?
हम्म।
कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस होल्डर्स ही होंगे ना, जिनका नाम भी लिख दिया गया उसके अंदर, प्रेसिडेंट साहब है, chief of air staff, chief of naval staff, chief of army staff है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, वगैरह वगैरह।
जी, सारे आला ओहदेदार। हम्म। जी, सभी आला मनसब पे बैठे हुकूमती शख्सियात।
तो कॉन्स्टिट्यूशन, आप और मैं तो कॉन्स्टिट्यूशन होल्डर्स नहीं हैं।
जी।
हमारे खिलाफ तो ये है कि जी फ़ौरन एक ट्राइब्यूनल बनेगी और सब तो पहले तीस लाख रुपए का डज लगा देंगे, सलाम ले पे पहले सलाम नहीं ਅਸੀਂ ਲਵਾਂਗੇ, सलाम अलैकुम, वो कहने तीस लाख रुपया रखो इतने, ठीक है जी, तो फिर जेल में जाएं आप।
हम्म। हम्म, और अगर ना हुए तो?
आपकी पहली बात। दूसरी बात ये है कि अब लॉ ऑफ एविडेंस सारा चेंज कर दिया कि जी ये नहीं है कि जी आपने मेरे पे केस किया, ठीक, आप बताएं कि आप कैसे दुखी हैं, नहीं, बस वो इस्टेब्लिश हो गया कि मैं तो है ही कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस होल्डर, मेरे खिलाफ तो बात ही नहीं कर सकते, सच हो या झूठ।
हम्म हम्म। हम्म। ओके।
तो अब आप आप बताएं कि आपने क्यों इनको अटैक किया, चलो फारग हो तुसी।
ओहो। हम्म, तो फिर इसे तो काला कानून कहना ठीक होगा।
तो ये दो काला कानून से ज़्यादा काला क्या चीज़ होती है, ये वो कानून है। तो इसके ऊपर बड़ी एहतजाज हो रही है और शोर शराबा पड़ा हुआ है, और मैं समझता हूँ पीपल्स पार्टी ने बड़ा ज़बरदस्त कार्ड प्ले किया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनको पता है कि ये कानून तो पास हो गया है, ठीक है, उन्होंने बेचारों के पास चार पांच लोग थे असेंबली के अंदर, उन्होंने कोई थोड़ा बहुत शोर वोर डाला, उधर सेनेट के अंदर रज़ा रब्बानी साहब कोई थोड़ा बहुत शोर डालते रहते हैं, मगर कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा।
हाँ।
इन्होंने जो काम करना था कर दिया, ठीक है।
ठीक।
अब चला गया गवर्नर साहब के पास।
हम्म।
अब पीपल्स पार्टी ने सोचा और थोड़े से नंबर शंबर लगा लें जर्नलिस्ट के साथ, अवाम के साथ, कि हम तो आपके साथ खड़े हैं, जैसे प्राइवेटाइजेशन के ऊपर वो हमारे साथ खड़े हैं, वो हुकूमत के साथ नहीं खड़े, क्योंकि अवामी है ना।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने अब ये मौका ढूंढ रहे हैं, गवर्नमेंट में तो है नहीं और हैं भी, तो इसलिए <laughs> वो वो जब उनको मौका मिलता है वो छोटा सा कोप देंगे, ठीक है, मगर इतना नहीं कोपते कि खून ख़राब हो जाए, हाँ इंज करके इंज करके इंज करके, ताकि खून भी ना तो अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी चला जाए कि हम तो हमेशा के ये कहते रहे हैं, हम तो प्राइवेटाइजेशन के ख़िलाफ़ हैं, तो आईएमएफ के ख़िलाफ़ हैं, हम तो ये वीट परचेज के ऊपर हम शोर डाला हुआ है हमने, हम तो ये काला कानून है, हम नहीं एक्सेप्ट करें।
हम्म। The smart. हम्म। हम्म। हम्म।
तो गवर्नर साहब ने वो फॉलो करते हुए स्क्रिप्ट वो वापस कर दिए।
अच्छा।
अब अगला स्टेप ये है कि पंजाब हुकूमत जो है वो असेंबली जो है वो वापस भेज देगी, और जब वापस भेज देगी दस दिन के बाद वो कानून बन जाएगा, मगर पॉइंट तो मेक हो गया ना।
हम्म। बन जाएगा। हाँ।
अच्छा, अब मेरा ये अफसोस की मैं मुझे इस बात पर कि इतनी ये जो नून लीग वाले हैं, ये पीडीएम वाले लेट क्यों गए हैं, इतना क्यों लेट गए हैं, उसकी वजह ये लेट ही गए हैं ना जी।
अच्छा, मैंने कहा शायद देर से गए हैं। ओके, आपका मतलब है वो ओके लेट गए हैं।
हाँ अच्छा, वो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये नुकसान इवेंचुअली उनका होगा।
इस वक्त तो सारा मीडिया उनके ख़िलाफ़ हो जाएगा, ठीक है ना।
हम्म।
हम ये तो नहीं कहेंगे कि जी इसके पीछे कौन है, हम तो टू स्केयर टू नेम।
डायरेक्ट फेस जो सामने है वो तो नून लीग है।
हाँ, जो आ रहा है ये वो मरियम आ रही है, ठीक है, और पंजाब असेंबली आ रही है, ठीक है ना जी।
जी।
तो इसलिए बदनामी तो इनकी होगी, हालांकि ये नहीं चाहते कि ये करें, मगर ये होगा, क्योंकि उनको कहा जा रहा है करें आप, तो वो कर रहे हैं।
हम्म।
हालत तो इस किस्म की है यहाँ। तो अब आ, आ, मेरा ख्याल है कि this is a very negative thing. अगर पीपल्स पार्टी को ये कहें ना कि सिंध में करें, सवाल ही पैदा नहीं होता कि सिंध में ये लॉ पास हो जाए, सवाल ही पैदा नहीं होता कि केपी में ये लॉ पास हो जाए।
हम्म।
आप समझ रहे हैं? यहाँ क्योंकि जो हालात हैं जिस किस्म के आप समझते हैं, वो उन्होंने कहा जी करो, तो उन्होंने कहा जी कर देने हैं, ठीक है जी।
अच्छा।
तो इसलिए बड़े अफसोस की बात है कि ये जो बड़ा का, काला कानून है। मैं हमेशा यही कहता हूँ कि अभी सूरत हाल ऐसी है कि फ़ैसले कोई कर रहा है और ज़िम्मेदारी किसकी बन रही है, बैकलैश आ रही है किसके ख़िलाफ़, फ़ैसले कहीं और हो रहे हैं,
हम्म, बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल ऐसे ही है। और जैसे आप कह रहे हैं ना कि ये भरना पड़ेगा इनको, दो हज़ार सोलह पेका एक्ट जो कानून है वो मुस्लिम लीग नून का लाया हुआ था, लेकिन बाद में उनके खिलाफ इस्तेमाल हुआ imran khan साहब के दौर में।
और ये भी इनके ख़िलाफ़ इस्तेमाल होगा एक दिन, आप याद रखिएगा।
ओके। हम्म।
मगर अब बातें क्योंकि हो रही हैं, अभी आपने वो पेमरा वाले भी तो देखा ना, पेमरा भी फिर एक्टिव हो गया ना,
जी जी, सब जुडिश, उन्होंने कहा जो भी सब जुडिस मामला है उसके ऊपर बातचीत ना की जाए, जी, ना रिपोर्टिंग ना की जाए।
मतलब रिपोर्टिंग भी ना की जाए, ये बात है ना।
हम्म।
देखिए सब जुडिस के ऊपर रिपोर्टिंग हो सकती है, ओपिनियन नहीं दिया जा सकता।
जी।
ये कानून का तकाजा है, ये आइन का तकाजा है कि रिपोर्टिंग को आप नहीं रोक सकते।
हम्म।
और अगर जज हजरात अदालत के अंदर खड़े होकर ऐसी ऐसी बातें करते हैं जो कि ख़बर बनती है, तो वो ख़बर तो बनती है ना।
हम्म।
और आजकल तो वो कहते हैं कि जी हम तो पब्लिक हेयरिंग्स कर रहे हैं, ठीक है ना।
हम्म।
और फिर वकील रिपोर्टर को भी आप फिर इजाज़त देते हैं, या तो आप कह देना कि इन कैमरा ट्रायल होनी है, तो अगर इन कैमरा नहीं होनी, रिपोर्टर्स ने आना, तो फिर रिपोर्टिंग तो होनी है ना कि जज जज हजरात के रिमार्क्स क्या हैं क्या नहीं है।
लाइव स्ट्रीमिंग हो रही है। जी। हम्म। हम्म।
आपको याद नहीं है, मुझे तो याद है इस मुल्क में कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ऐसी ऐसी बातें करते थे, वो हेडलाइंस देखना चाहते थे अगले दिन।
इफ्तिखार चौधरी साहब से ये, अच्छा।
इफ्तिखार चौधरी साहब से भी पहले नसीम हसन शाह के ज़माने में जब नवाज़ शरीफ साहब को निकाला गया, आपको नहीं याद होगा, मुझे तो याद है, तो उस वक्त नसीम हसन शाह चीफ जस्टिस थे और नाइनटीन नाइन्टी थ्री की बात कर रहा हूँ।
हम्म। 1993।
तो उस वक्त हर रोज़ वो ऐसी बातें करते थे, हर रोज़ हेडलाइन लगती थी कि जी लगता है ऐसी था कि इसको छोड़ देंगे, और छोड़ ही दिया।
ओके।
<laughs> मतलब देखिए, हाँ, तो ये तो अब ये कह रहे हैं कि जी जो अदालत के रिमार्क्स हैं वो भी आपने रिपोर्ट कर सकते हैं, तो ये गलत है, this is wrong.
<laughs> ये तो पर्सनल प्रोजेक्शन में आ गया ना। रिपोर्ट
मैं समझता हूँ कि ये कहीं ना कहीं स्ट्राइक डाउन भी हो जाएगा।
ओके, दोनों चीजें या ये पेमरा का नोटिफिकेशन?
ये पेमरा का नोटिफिकेशन नहीं, पेमरा एक्चुअली नोटिफिकेशन जो होता है वो तो वैसे ही चैलेंज हो जाता है, वो ये भी हो जाएगा, और मेरा ख्याल है इसके ऊपर भी कुछ स्टे शे मिल जाएगी, तो इम्प्लीमेंट नहीं होगा ये।
जी हो गया वो। जी। हम्म। ठीक है।
हाँ, नंबर एक। नंबर दो, मैं आपको आजकल पेमरा फिर एक्टिव हुआ है।
हम्म।
आप समझ रहे हैं ना, मैं लास्ट टाइम मैंने देखा था पेमरा एक्टिव था imran khan के ज़माने में, उस वक्त कहीं और से पेमरा को इंस्ट्रक्शंस आते थे और वो अबसार आलम साहब ने बड़ी बड़ी क्लियरली हर प्रोग्राम में बताया कहाँ से इंस्ट्रक्शंस आते थे, और इसीलिए फिर अबसार आलम साहब को भी उन्होंने वहाँ से निकलवा दिया क्योंकि वो आम तौर वो रेजिस्ट करते थे।
हम्म हम्म जी, क्योंकि वो रेजिस्ट करते थे।
तो तो पेमरा चलाते कोई और थे कहीं और से।
हम्म जी जी।
आजकल भी वही सिचुएशन हुई हुई है। अब मुझे भी एक नोटिस आ गया, एक कहते ने मैंने एक कल के प्रोग्राम में या परसों के प्रोग्राम में ये कहा पिछले हफ्ते कि जी ये एफ बी आर का जो लीगल सिस्टम है उसके अंदर इतने लेयर्स हैं जिसमें लॉयर्स आर इन्वॉल्व।
पिछले हफ्ते, हाँ जी, हाँ ओके,
तो मैंने कहा था ये इतने लीगल नहीं होना चाहिए, ये रैकेट ही बन गया ये कि जी हर चीज़ जो है वो चैलेंज होती है, फिर चैलेंज होती है, फिर चैलेंज होती है, हालांकि ज़रूरत नहीं होती, एक चैलेंज के ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
हम्म हम्म
और अब एक प्रपोजल भी थी गवर्नमेंट की तरफ से, I am F की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से प्रपोजल है कि ये जो चैलेंजेस हैं इनको कम किया जाए। मैंने कहा था कि एक पहले I T O एक फ़ैसला देता है, वो फिर या हम चैलेंज करते हैं क्योंकि हमारे ख़िलाफ़ आता है, हम चैलेंज करते हैं तो वो चला जाता है कमिश्नर के पास।
हम्म
कमिश्नर के पास आ, हम जाते हैं, अगर हमारे हक़ में हो जाए तो आई तो तो जो तो जो डिपार्टमेंट है वो चैलेंज करती है, तो वकील का वकील आ जाते हैं।
अच्छा,
फिर वकील जो है ना वो सारा वक्त एडवाइस देते रहते हैं कि ये करें वो करें ये करें। तो मैंने कहा था ये लेयर्स इतने बंद करें, ये एक तो एफ बी आर के पैसे लगते हैं, एक दूसरा ये टाइम कंज्यूमिंग है, एक अपील एंड then अगर एक और है तो हाई कोर्ट में जाए, दो अपील से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है।
हम्म हम्म ठीक।
मगर वो क्यों क्यों होता क्यों है? क्योंकि इस ये जो फैसले आते हैं ना इतने गंदे फैसले होते हैं, इतने वो बायस्ड फैसले होते हैं, प्रेशर होता है I T Os के ऊपर, तो वो जनाब ठा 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 करके एड बैक्स ये लगा लगू के अपने टारगेट्स मीट करने के लिए कर देते हैं, मगर उसके बाद वो चैलेंजेस शुरू हो जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म
इसीलिए तो आप ये शोर पड़ा हुआ है कि अदालतों के अंदर कितने ट्रिलियंस ऑफ रुपीज़ के केसेस पड़े हुए हैं, और अभी प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं और I am F कह रहा है कि इनको रैप अप करें, जल्दी जल्दी ख़त्म करें।
स्टे पे हैं जी बिल्कुल। और आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने रिक्वेस्ट भी की थी अदालतों से।
तो मैं उसी के ऊपर तबसरा कर रहा था, तो किसी वकील ने ये किसी के कहने के ऊपर श्योरली मुझे नहीं पता, ये किसी वकील ने या किसी बंदे ने उठ के पेमरा को लिख दिया कि सेठी साहब ने वकीलों की बड़ी तौहीन की है।
हम्म
और यार ਵਕੀਲਾਂ ਦੀ ਤੌਹੀਨ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਕੀ ਪਏ ਹੋ, ਇੱਥੇ ਹੋ ਕੀ ਰਿਹਾ ਇਸ ਮੁਲਕ 'ਚ?
हम्म
तो आप मेरी मेरा मुंह ना खोलो, मैं और बड़ी ਗੱਲਾਂ कर दूंगा कि की हो रहा है।
हम्म और एफबीआर तो ज़ाहिर है की रोल होगा। हम्म ठीक है, नहीं नहीं सेठी साहब नहीं
नहीं नहीं, मैं आपको बताऊं, ये जो सारी टैक्स चोरी हो रही है ना, ये ये प्रोफेशनल क्लासेस भी कर रही हैं,
जी, तो शब्बर ज़ैदी साहब के इंटरव्यूज हैं रिकॉर्ड पे जी, वो तंग आके हाथ जोड़ के गए।
तो सारे वो उनके देख लीजिए। मेरा ख्याल है शबर शबर जैदी साहब को सबसे पहले बैन करें ना पेमरा, फिर मैं बात करता हूँ, ठीक है। मैंने तो बैन नहीं होना, मैंने तो सुनानी है बातें इनको। हाँ, अब एक और नोटिस आया तो मैं यहाँ बैठ के नहीं, मैं Twitter के ऊपर जाके इनको सादा सीधा करूँगा।
अच्छा नहीं नहीं सेठी साहब,
I am sick of them.
नहीं नहीं सेठी साहब, आप आई जो एफ बी आर की कारकर्दगी है उस पर हमें ज़्यादा बात करने की ज़रूरत तो है नहीं। आप देख सकते हैं I am F की जानिब से क्या कहा गया और उसके बाद I am F में जो रीस्ट्रक्चरिंग या ओवरहॉलिंग हो रही है वो बता रही है कि काम क्या किया गया और जिसकी वजह से मुल्क की मईशत इस हाल को पहुंची है। सेठी साहब आप पानी पिए, मैं ब्रेक लेती हूँ, वापस आती हूँ ब्रेक के बाद।
पानी नहीं तो कॉफ़ी।
Welcome back to the show. Sethi साहब, आपके फॉलोअर्स बहुत जीनियस हैं।
अच्छा, क्या हो गया?
हाँ, सारे के सारे जितने लोग क्वेश्चन भेजते हैं बहुत डीप रूटेड होते हैं और बहुत इंटरेस्टिंग होते हैं।
अच्छा
अब अहमद हसान साहब हैं, आ, क्या जानना चाह रहे हैं वो, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है उनका।
चलो सुनाएं।
जी।
कितनी देर तक के लिए सस्टेनेबल होता है ये सिस्टम कि अवाम और इस्टेब्लिशमेंट एक दूसरे के आमने सामने खड़े रहें? क्योंकि अगर खान साहब को निकाल दें तो बात ये बनती है कि एस्टेब्लिशमेंट वर्सेस अवाम एक चीज़ चल रही है। हमें पता है कि कैपेबल कितने हैं खान साहब जो कि इस वक्त अवाम के रिप्रेजेंटेटिव हो सकते हैं। तो अगर अवाम keep choosing those people who are not capable तो वो सिस्टम कितनी देर के लिए चल सकता है?
देखिए, तारीख हमें ये बताती है कि जब इस्टेब्लिशमेंट एक्ट करती है तो दस साल तक तो बैठी रहती है, अवाम जो मर्ज़ी करती रहे, मीडिया जो मर्ज़ी करता रहे, अदालतें जो मर्ज़ी करता रहे।
हम्म
तीन दफ़ा तो इस्टेब्लिशमेंट ने डायरेक्ट इंटरवेंशंस की हैं। अब वो डायरेक्ट इंटरवेंशंस नहीं, अब वो हाइब्रिड में आ गए हैं। अच्छा, अब हाइब्रिड भी जो है ना वो मेरा ख्याल चल नहीं रही इनसे से। आ, और बड़ा बहुत बड़ा चैलेंज imran khan ने पेश कर दिया है और अब जेन्यूनली इस्टेब्लिशमेंट के सामने imran khan और उसके सपोर्टर्स खड़े हैं। अभी तक तो कंट्रोल रखा हुआ है, आ, मगर जैसे मैंने पहले कहा था कि आहिस्ता आहिस्ता स्लिपिंग हो रही है, कि स्लिपरेज स्लिप स्लिपेजेस हो रहे हैं।
हम्म
अदालतें जो हैं वो उस तरीके से अब इस्टेब्लिशमेंट की बात नहीं मान रही, आ, वो देख रही है अपने शोल्डर के पीछे कि अवाम क्या चाहती है, तो इस तरीके से वो तब्दीली आ रही है आहिस्ता आहिस्ता।
ओके।
मगर इस तब्दीली के साथ ये मतलब नहीं कि खान साहब बाहर आ जाएंगे और बाहर आके फिर एक नई इलेक्शन में फौरी तौर पे जीत जाएंगे और इस्टेब्लिशमेंट की धज्जियाँ उड़ा देंगे और सब तितर बितर हो जाएंगे, ऐसे नहीं होगा।
हम्म
अलबत्ता ये सवाल बहुत रेलेवेंट है कि अगर इस्टेब्लिशमेंट खड़ी है और हिल नहीं रही है, उधर खान साहब भी हिल नहीं रहे हैं, तो फिर ये मामला जाएगा कहाँ?
हम्म this is face off.
क्या ऐसे, ये तो एक Unstable situation है ना, तो इंस्टेबिलिटी जो है किसी न किसी स्टेज पे या बढ़ जाती है और फिर क्रैश करती है या कहीं उससे पहले ही रेजोल्यूशन हो जाती है।
Hmm hmm
अंग्रेज़ी का एक मुहावरा है, what happens when an irresistible force meets an immovable object.
okay.
एक ऑब्जेक्ट है जो कि हिलता नहीं है, एक ऑब्जेक्ट है जो इररेजिस्टिबल है।
हम्म जिसका मुकाबला नहीं किया जा सकता। हम्म hmm hmm
खान साहब is the irresistible force, establishment is the immovable object
<laughs> खूबसूरत मिसाल, फिजिक्स फिजिक्स आ रही है इसमें सारी।
है फिजिक्स। अच्छा, जब ये क्लैश करते हैं तो sparks, that is that's when a clash takes place, collision.
जी, okay, collision के साथ। हम्म
अभी वो कोलिजन जो हो रही है वो ऐसे ऐसे हो रही है, तो अभी स्पार्क्स उस किस्म के नहीं निकल रहे।
ओके ओके,
मगर ये बात यह है कि सूनर और लेटर, सूनर और लेटर, या तो इसका रेजोल्यूशन निगोशिएशंस के ज़रिए होगा या इसका रेजोल्यूशन बाय फोर्स होगा, और कोई तरीका नहीं है रेजोल्यूशन का।
हाँ, लेटर, हम्म हम्म ओके,
ठीक, तो मैं समझता हूँ कि कम से कम साल लग जाएगा बिफोर आप कोई रेजोल्यूशन का सोच सकते हैं। और शायद ये रेजोल्यूशन उस वक्त आएगा जबकि इस्टेब्लिशमेंट के अंदर कोई तब्दीली की कोई हवा चलेगी, ठीक, या खान साहब उससे पहले माफ़ी मांग लें और जिसका कोई चांस नहीं है, ठीक। अच्छा, तो इसलिए मैं समझता हूँ कि फिर तब्दीली अगर कोई आएगी सोच में या लोगों में या ओहदों में, तो वो इस्टेब्लिशमेंट के अंदर ही होनी पड़ेगी ताकि खान साहब के लिए रास्ता निकले।
ओके। हम्म हम्म
मगर वो क्या रास्ता निकलेगा, क्या खुली छुट्टी मिल जाएगी या नहीं, फिर एक और हाइब्रिड रजीम की बात होगी, ठीक है।
हम्म वो उनकी मनपसंद होगी।
तो ये अब देखने वाली बात है।
ठीक है,
तो आई कांट से कि ये मसला हल नहीं होगा, हल होगा। प्रॉब्लम मेरे लिए ये है कि ये कब हल होगा। जितनी जल्दी हो जाए तो उतना अच्छा है मुल्क के लिए, अगर जितनी जल्दी नहीं होगा तो उतना नुकसान हो जाएगा और दिन ब दिन हालात ख़राब होंगे, फिर उससे वापस मुड़ना मुश्किल हो जाएगा।
मुल्क के लिए। हम्म
जब हालात ख़राब होने लगते हैं तो क्लैश होना शुरू हो जाता है, क्लैश के बाद पीछे हटना मुश्किल हो जाता है। अभी वो स्टेज नहीं आई मगर आ सकती है। बिकॉज़ अगर अदालतों ने खान साहब के केसेस ख़त्म करते गए तो फिर खान साहब को जेल में कैसे रखा जाएगा, फिर कोई और इकदाम करने पड़ेंगे, ठीक, वो भी फिर चैलेंज होंगे।
हम्म
तो ये चैलेंजेस चलते रहेंगे जिसके साथ इस्टेब्लिशमेंट और government on one side and judiciary and Awam on the other, ये ये इसका ये कोई it's not a good situation.
okay, इक्वेशन बन रही है ये। हम्म
So मैं समझता हूँ कि सूनर और लेटर इसकी रेजोल्यूशन होनी पड़ेगी। मगर हाँ, मैंने कहा कम अज़ कम एक साल लग जाएगा, साल डेढ़ लग जाएगा, उस वक्त शायद कोई तब्दीली के इम्कान बने,
आपने एक साल दिया है ना? हाँ, ओके, कोई एक मूवेबल हो जाएगा या दूसरा जो है वो रेजिस्टेबल हो जाएगा।
समथिंग लाइक that,
<laughs> समथिंग, कोई एक सोल्यूशन तो निकालना पड़ेगा। और इसके इम्कानात कैसे होंगे वो आपने जाना सेठी साहब से रात के लिए इस नंबर पर अपना वीडियो मैसेज भेजिए।
something like.
अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिए।